होली 2024 मनोकामना पूर्ति के लिए लड्डू गोपाल को अर्पित करें इस तरह के गुलाल। राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Aastha aur Jyotish Gyan में, जिसमें कि मैं आपको बताती हूँ धार्मिक और ज्योतिष से जुड़ी कई इंटरेस्टिंग बातें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस साल 25 मार्च को होली है। इस दिन shri krishna और radha रानी की पूजा का विधान है। साथ ही ऐसा माना जाता है कि इस दिन shri krishna के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल को गुलाल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। चलिए जानते हैं होली के दिन लड्डू गोपाल को कौन से गुलाल अर्पित करने चाहिए। लड्डू गोपाल को होली के दिन गेंदे के फूल से बना गुलाल चढ़ाना शुभ होता है। इससे घर में पारिवारिक शांति स्थापित होती है। साथ ही गेंदे के फूल से बना गुलाल चढ़ाने से बृहस्पति की स्थिति कुंडली में मजबूत होती है। केसर का संबंध भी बृहस्पति ग्रह से माना गया है। ऐसे में केसर से बने गुलाल को लड्डू गोपाल को चढ़ाने से जीवन में सफलता की प्राप्ति होती है। गुलाब के फूल का संबंध मंगल और शुक्र ग्रह से होता है। ऐसे में लड्डू गोपाल को होली के दिन गुलाब के फूल से बना गुलाल चढ़ाने से वैवाहिक जीवन में मधुरता आती है। गुड़हल का फूल माँ लक्ष्मी का प्रिय माना जाता है। ऐसे में गुड़हल के फूल से बना गुलाल लड्डू गोपाल को चढ़ाने से घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि होली पर अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए हम लड्डू गोपाल को किस तरह से गुलाल अर्पित करें ताकि हम अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए लड्डू गोपाल से प्रार्थना कर सकें और जीवन में सुख समृद्धि और घर में खुशियों का वास हो। तो चलिए मित्रों, अगर ये मेरा video आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aur Jyotish gyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे Aastha aur Jyotish gyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।